क्या बाबा बागेश्वर को ओडिशा ट्रेन हाथ से की थी जानकारी खुद किया ये खुलासा पंडित धीरेंद्र शास्त्री से जब पूछा गया कि क्या उन्हें बालासोर जैसी घटनाओं का पहले से अंदेशा हो जाता है क्या सपर धीरेंद्र ने कहा कि संकेतों का अनुभव होता है पता होना अलग तालन अलग है भगवान श्री कृष्ण को भी पता था कि महाभारत होगी लेकिन वे ताल नहीं सके पता होना अलग है प्तालना बहुत अलग है भगवान कुछन को भी पता था कि महा भारत होगा प्ताल होगा पता होना अलग है दरसल पंडित धीरेंदर शास्त्री से जब पूछा गया कि क्या उन्हें बालासोर जैसी घटनाओं का पहले से अंदेशा हो जाता है क्या इस पर धीरेंदर ने कहा कि संकेतों का अनुभव होता है पता होना अलग है श्री कृष्न भगवान को भी पता था क कि महा भारत होगी लेकिन वे टाल नहीं सके धीरेंदर शास्त्री ने ओडिशा की घटना पर जताया दुख बागेश्वर बाबा ने हाथ से पर दुख भी जताया और समवेदना भी जाहिर की उन्होंने कहा विचित्र घटना घटी है मैं प्रार्थना करता हूं कि देश मे कभी ऐसी घटनाएं न घटे उन्होंने घायलों के जल्द ठीक होने की प्रार्थना भी कि प्रोल हो रहे धीरेंदर कृष्ण शास्त्री बाबा बागेश्वर यानी धीरेंदर कृष्ण शास्त्री अपने चमतकार के लिए पिछले कुछ महीनों से देश घर में चर्चित ह वे परची निकाल कर हर किसी के अतीप में जहांत लेने का दावा करते हैं कई बार वे भविश्यवानी भी करते नजर आते हैं लेकिन बाला सोर प्रेन एकसिडेंट के बारे में धीरेंदर शास्त्री ने जो दावा किया उसे लेकर उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल भी किया जा रहा है यूजर सवाल पूछ रही हैं कि जब बाबा में भविश्य देखने की शक्ती है तो उन्होंने बालोसर ट्रेन हादसे को क्यो नहीं टाला या पहले से हादसे की जानकारी क्यो नहीं दीता की हादसा टाला जाए इसी तरह से लोग कई तरह के सवाल धीरेंदर शास्त्री से उच रही हैं